किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में बात करने वाली है गेहूं की पांच ऐसी शानदार सबसे उन्नतशील वैरायटी के बारे में, जिनकी बुआई यदि आप अपने खेत में करते हैं तो हर वर्ष के मुकाबले में आप इस वर्ष अपनी गेहूं की फसल से बहुत ही अच्छी पैदावार ले पाएंगे। आप इन पांचों ही वैरायटी की बुआई 25 अक्टूबर से शुरू कर सकते हो और किसान भाइयों आपको ये पांचों ही वैरायटी बहुत ही बम्पर पैदावार निकाल करके देती है। आपको इस वीडियो में इन पांचों ही वैरायटियों के बारे में, इनकी बुआई का समय क्या है, इनकी पकने का समय क्या है, सिंचाई की मात्रा कितनी होगी और किसान भाइयों कुल पैदावार में यह वैरायटी कितने निकाल करके देती है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप एक अच्छी और सही जानकारी ले पाएंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। नंबर पाँच पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है एच डी उनतीस सड़सठ। किसान भाइयों यह एक पुरानी और बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध गेहूं की वैरायटी है। आप इसकी बुआई 25 अक्टूबर से लेकर 25 नवंबर तक कर सकते हो। आपको इसकी बुआई में 40 से लेकर 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की मात्रा लेनी होगी और यह वैरायटी 140 से लेकर 150 दिन में पक करके तैयार हो जाती है। यदि इसमें फुटाव की बात करें तो आपको इसके एक पौधे से 15 से लेकर 20 कल्ले तक देखने को मिल जाएंगे। इसके पौधे की जो हाइट होती है वह मात्र अट्ठानवे सेंटीमीटर आपको देखने को मिलेगी। इसका तना काफ़ी मजबूत होता है, जिस कारण से तेज हवा और तेज बारिश में नीचे नहीं गिरती। यदि इसमें सिंचाई की मात्रा की बात करें तो आपको इस वैरायटी में तीन से लेकर पाँच सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। किसान भाइयों आपको इस वैरायटी में किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा, चाहे वो पीला रतुआ हो, भूरा रतुआ हो या फिर करनाल बंड जैसा रोग हो, आपको इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों यदि इसकी कुल पैदावार की बात करें तो आप एच डी उनतीस सड़सठ गेहूँ की वैरायटी से बाईस क्विंटल से लेकर छब्बीस क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। नंबर चार पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है dbw दो सौ बाईस करण नरेंद्र। किसान भाइयों आप इसकी बुआई 25 अक्टूबर से लेकर 30 नवंबर तक कर सकते हो। आपको इसमें 45 किलोग्राम बीज की मात्रा लेनी होगी। यदि इसके पकने की समय अवधि की बात करें तो यह वैरायटी मात्र 140 से लेकर 145 दिन में पक करके तैयार हो जाती है। इस वैरायटी में भी रोग काफ़ी कम देखे गए हैं। इसके जो पौधे की हाइट होती है वह 100 सेंटीमीटर से लेकर 104 सेंटीमीटर तक आपको देखने को मिलेगी। यदि इसके कुल उत्पादन की बात की जाए तो आप dbw दो सौ बाईस गेहूं की वैरायटी से 26 क्विंटल से लेकर 28 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। किसान भाइयों इस वैरायटी की बालियां काफ़ी लंबी होती है और बाली में ज़्यादा दाना बनते हैं। आपको इस वैरायटी में चार सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ेगी। इस वैरायटी की बुआई करके भी अपनी गेहूं की फसल से एक अच्छी पैदावार ले सकते हो। नंबर तीन पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है एस आर डब्ल्यू बयालीस बयासी। आपको इसकी बिजाई करते समय 45 किलोग्राम बीज की मात्रा लेनी होगी। यह एक अगेती और पछेती दोनों ही अवस्था में आपको बहुत ही अच्छी पैदावार निकाल करके देती है। आप इसकी बुआई 25 अक्टूबर से लेकर 15 दिसंबर तक कर सकते हो। यह वैरायटी पकने में 125 से लेकर 130 दिन का वो यानी कि बहुत ही कम समय पकने में लेती है। आपको इसमें चार से लेकर छः सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ सकती है। यदि इसके पौधे की हाइट की बात करें तो इसका पौधा मात्र अट्ठानवे सेंटीमीटर से लेकर सौ सेंटीमीटर ऊंचा आपको देखने को मिलेगा। इसका पौधा हरा भरा रहता है और दिखने में इसकी जो बालियाँ होती है वह बहुत ही लंबी और बहुत ही शानदार होती है। आपको इसमें एक पौधे से 10 से लेकर 12 कल्ले तक देखने को मिलेंगे। इसका दाना काफ़ी मोटा होता है, वजनदार होता है और दाने में दूध की मात्रा ज़्यादा बनती है, जिस कारण से इसकी जो पैदावार है बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिलेगी। इस वैरायटी को रोगों के प्रति बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव बनाया गया है। आपको इसमें पीला रतुआ, भूरा रतुआ या फिर करनाल बंड जैसा कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। यदि इसकी कुल पैदावार की बात करें तो आप एस आर डब्ल्यू बयालीस बयासी गेहूँ की वैरायटी से 26 क्विंटल से लेकर 30 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। नंबर दो पर जो हमने गेहूं की वैरायटी रखी है, आपने इस वैरायटी का नाम अवश्य ही सुना होगा। यह बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ही ज़्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटी है। इस वैरायटी का नाम है श्री राम सुपर 303। किसान भाइयों, यह एक अगेती और पछेती दोनों ही प्रकार की वैरायटी है। आप इसकी बुआई पूरे नवंबर माह से लेकर पूरे दिसंबर माह तक कर सकते हो। यह किसान भाइयों की पहली पसंद मानी जाती है। आपको इसमें तीन से लेकर पाँच सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ेगी। यह पकने में बहुत ही कम समय, मात्र 130 से लेकर 135 दिन का समय लेती है। इसके पौधे की हाइट भी बहुत ही कम होती है, मात्र 88 सेंटीमीटर इसके जो पौधे की हाइट होती है। और किसान भाइयों, आपको इसके एक पौधे से 10 से लेकर 15 कल्ले तक देखने को मिल जाएंगे। इस वैरायटी में आपको हल्के फुल्के रोग देखने को मिल सकते हैं, जिसके लिए आपको स्टार्ट में एक फंगिसाइड और एक कीटनाशक का स्प्रे करना होगा, जिससे कि आपको अपनी फसल में अंत तक कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। यदि इसके कुल पैदावार की बात करें तो आप श्रीराम सुपर 303 गेहूं की वैरायटी से 26 क्विंटल से लेकर 32 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। तो आपको इन चारों में से जो भी वैरायटी अच्छी लगती हो आप उनकी बुआई कर सकते हो। नंबर एक पर जो हमने वैरायटी रखी है वह तो आपको निश्चित तौर पर पसंद आएगी। इस वैरायटी का नाम है dbw 303। जो dbw 303 dbw company की सबसे उन्नतशील और सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटी मानी जाती है। मैदानी क्षेत्र के किसान भाइयों और अन्य सभी राज्यों के किसान भाइयों की यह सबसे पहली पसंद मानी जाती है। आप इसकी बुआई 25 अक्टूबर के बाद पूरे नवंबर माह तक कर सकते हो। किसान भाइयों, आपको इसमें 45 किलोग्राम बीज की मात्रा लेनी होगी और यह वैरायटी मात्र एक सौ छप्पन दिन में पक करके तैयार हो जाती है। इस वैरायटी में प्रोटीन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, जिस कारण से किसान भाइयों रोटी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है।
इसकी रोटी
किसान भाइयों, इस वैरायटी को रोगों से रेजिस्टेंस बनाया गया है। आपको इसमें किसी भी प्रकार का पीला रतुआ, भूरा रतुआ और करनाल बंड जैसा कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। इस वैरायटी में आपको मात्र तीन से लेकर चार सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ेगी।
आप।
इस वैरायटी को हर प्रकार की मिट्टी में, चाहे वो भारी मिट्टी हो, हल्की मिट्टी हो या मध्यम मिट्टी हो, हर प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हो और अपने गेहूं की फसल से एक बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छी पैदावार ले सकते हो।
इस वैरायटी की जो बालियाँ होती है काफ़ी लंबी होती है, दाने में काफ़ी मजंद होता है और दूध की मात्रा अच्छी बनती है। और किसान भाइयों, इसका तना काफ़ी मजबूत होता है। तना मजबूत होने के कारण ही यह वैरायटी तेज हवा और तेज बारिश में नीचे नहीं गिरती, जिस कारण किसान भाइयों को अच्छी पैदावार देने को मिलती है। किसान भाइयों, यदि dbw 303 गेहूं की वैरायटी से कुल पैदावार की बात करें तो आप इस वैरायटी से 30 से लेकर 35 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। तो किसान भाइयों, ये थी पाँच सबसे उन्नतशील और सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटी। आपको इन पांचों में से जो भी वैरायटी अच्छी लगती हो आप उनकी बुआई कर सकते हो। अब बात करते हैं कि आप इन पांचों ही वैरायटियों की बुआई कौन-कौन से राज्य में कर सकते हो। आप इन पांचों ही वैरायटियों की बुआई हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, बिहार, राजस्थान, इन सभी राज्यों में और जहां जहां पर गेहूं की बुआई की जाती है वहां वहां पर कर सकते हो। किसान भाइयों, आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपको उसी वैरायटी का चयन करना है जो कि आपके क्षेत्र में प्रसिद्ध हो, क्योंकि हर राज्य हर क्षेत्र की जलवायु और मिट्टी अलग-अलग होती है और हर वैरायटी हर राज्य में सूट नहीं हो पाती। इसलिए आप केवल उसी वैरायटी का चयन करें जो कि आपके क्षेत्र में प्रसिद्ध हो और आपके क्षेत्र में अच्छी पैदावार निकाल करके देती आ रही हो। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और अन्य सभी किसान भाइयों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। और किसान भाइयों, आप अपनी गेहूं की फसल से एक अच्छी मेहनत करके अच्छी पैदावार ले पाएंगे, उम्मीद करता हूँ। किसान भाइयों, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।